कैसे हो मेरे होटल वाले दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट शेफ धीरज। एक शब्द है औदोज। इस औदो शब्द ने मुझे कई सालों तक परेशान किया। मैं समझ ही नहीं पाया ये औदो का क्या मतलब होता था। मुझे appetizer समझ आ चुका था, मुझे Starter समझ आ चुके थे, एंटीपास्ती मुझे कुछ कुछ मालूम पड़ने लगा, पर औदो के बारे में मैं कुछ समझ ही नहीं पाया, क्योंकि जबकि मैंने एक डिप्लोमा किया था। और मुझे लगता है कि सेम यही सिचुएशन, यही प्रॉब्लम आप लोगों के साथ भी है। आप लोगों को मालूम नहीं होता है कि औदो, appetizer, Starter या एंटीपास्ती है क्या। तो ये सारी चीज़ें मैं आज आपको इस छोटी सी एक क्विक वीडियो में बताने वाला हूँ। अब होता क्या है, हमारे फ्रेंच के जो 17 कोर्सेज के जो मेन्यू होते हैं उसमें जो सबसे पहले सर्व किया जाता है उसे हम लोग औदो, appetizer, एंटीपास्ती या Starter बोलते हैं। अब ये जो हम जो एंटीपास्ती बोल रहे हैं ये इटालियन वर्ड है। इटली भी हमारे कॉन्टिनेंटल कुजीन के अंदर आता है। औदो जो हम लोग बोल रहे हैं, औदो हमारा आता है फ्रांस की कंट्री, जो वर्ड है ये फ्रांस के अंदर आता है। फ्रांस भी हमारा कॉन्टिनेंटल कुजीन में आता है। स्टार्टेड हमारा इंग्लिश का शब्द है और appetizer जो एक इंग्लिश वर्ड है जो कि हम लोग यूके में यूज़ करते हैं, ब्रिटिश में। तो टोटल जो ये सर्व कुछ हो रहा है ये सब ये आ रहा है हमारा कॉन्टिनेंटल कुजीन के अंदर। आप शब्द चाहे कोई भी यूज़ कर लीजिए, किसी भी भाषा के यूज़ कर लीजिए, पर सबका मतलब एक ही बनता है, सबसे पहला कोर्स। अब ये सबसे जो पहला कोर्स है ये कुछ भी हो सकता है। ये आपके सैलेड्स भी हो सकते हैं, आपकी कैनपीज़ भी हो सकते हैं। सैलेड आपके चाहे वेज हो, नॉन वेज हो, आपकी ग्रिल्ड फिश हो सकती है, ग्रिल्ड चिकन हो सकता है, शासलिक हो सकती है, चीज़ बॉल हो सकता है, या कुछ भी हो सकता है। इवन आप लोग सूप भी सर्व कर सकते हैं। जी हाँ, आपको जो भी कुछ सर्व करना है आपको वो बहुत कम क्वांटिटी में सर्व करना है। मेनली इस कोर्स का मकसद यही होता है कि आपका जो गेस्ट बाकी जो कोर्सेज खाएगा आगे 17, 12 जितने भी है, इसे देख के उसकी भूख बढ़े और वो सारा खाना आगे वाला खाए। तो आपकी भूख बढ़ाने के लिए इस कोर्स को सर्व किया जाता है। इसमें आप लोग स्मोक्ड सालमन यूज़ कर सकते हैं, स्मोक्ड हैम यूज़ कर सकते हैं। हम लोग सैलेड्स बनाते हैं, छोटे छोटे टमाटो मोज़रेला सैलेड हो गया या कार्पाचो हो गया हमारे, जो कि हम लोग इटालियन में यूज़ करते हैं। आप लोग सीजर सैलेड दे सकते हैं अपने। तो ये सारी चीज़ें आप लोग इस कोर्स के अंदर सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा appetizer और दो एंटीपास्ती सब कुछ है क्या। शेयर कर देना आगे ताकि लोगों को भी इस बारे में नॉलेज मिले। चलिए, कोई आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन हो तो मुझे लिख के भेज देगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।